नमस्कार दर्शकों आप देख रहे हैं दिवे हे माचल टीवी मैं हूँ आपके साथ नान की कौर दिन भर की बड़ी खबरों पर नज़र डालेंगे खबरे फटाफट में साथ दिन से अंधेरे में सितासट घर नौराधार में ट्रांसफोर्मर जलने से लोगों को हुई असो विधा चूरधार की चोटियों पर बरफबारी शीत लहर की चपेट में क्षेत्र एका एक मौसम ने ली करवट कांगणा में चल रहे तुरीगर्थ कला उत्सव में कुमार साहिल ने हिंदीव पहाडी गानों पर नचाय दर्शक सुनील राना ने भी किया सूरीला मनुरंजन केंद्र विद्याले नदौन में हुआ युवा संसत कारिक्रम विद्याले के 15 विद्यार्थियों ने लिया भाग शनिवार देर शाम तुफान ने बरपाया कहर धरमशाला में आंधी ने मचाया तांडव कई जगा गिरे पेड देर साल बाद जोनल अस्पताल मंडी में शुरू हुए हड़ियों के ऑपरेशन 3 लाग रुपए खर्च करके ठीक हुई कराब पड़ी सी आम मशीन सुगंधेत और आशिधिय पौधों से बढ़ेगी मंडी के बागवानों की आमदनी पांच दिन तक लखनों में प्रशिक्षन लेंगे बागवान नशे की कुरीतियों से ध्यान भटकाने के लिए खेलकुद प्रतियों गिता जलास्तरय लक्षमे नाराण सैंज मेले में जलास भर की 36 टीमें ले रही भाग प्रदेश के धार्मेक स्थलों के लिए सजग है प्रदेश सरकार श्री नैना देवी मंदर में बोले है माचल प्रदेश के चीफ सेकरेटरी प्रबोच सकसेना कांगणा में त्रिगा तुच्सव की दूसरी संध्या में तुफान से मची अफरा तफ्री जान बचा कर घरों को भागे लोग नाशनल हाइवेज साथ चंडिगर देहरादून माजरा के पास गिरा पेड वाहनों के पहिये थमे नीट एक्जाम देने के लिए उमड़ी अभियर्थियों के भीड पैन ले जाने की भी नहीं थी आनुमती राज के सम्मान से हुआ शहीद नायक अर्विन कुमार का अंतिम संसकार शहीद की धरम पतनी को सरकारिक शित्र में नौकरी देने का अश्वासन हमीरपुर की गाउं बडोल में थ्रेशिंग के लिए कठी की थी गहूं अग्यात लोगों ने लगा दियाग बिलासपुर में हुए सीनिय क्रिकेट टीम के ट्रायल जिला के पचास खिलाडियों ने बहाया पसीना नीट के परीक्षा के लिए उम्रा हुजूम ट्राफिक विवस्ता चर्मराई सडक की दोनों तरफ खड़े अभिभावकों के वाहन बने बस चालकों के लिए परिशानी का सबब डेहर फोरलेन चॉक पर लगे स्पीड ब्रेकर हाथसों की रोगताम हेतू एनेच आई ने उठाया कदम मिस हे मार्शल सब टाइटल को लेकर कांटे की टकर फोटोजनिक श्रेया परफेक्ट बॉडी साक्षी वर रैंप वाप का श्वेता के सिर सजा क्राउन जबकी मंडी की नैंसी को मिला मिस ब्यूटिफल हेर का किताब महिलाओं के सम्मान में पोस्ट ओफिस के माधियम से शुरू ही नई योशना एक हजार से लेकर दो लाग तक राशी जमा करवाने पर मिलेगा 7.5% ब्यास दो वर्षों के लिए जमा की जाएगी राशी कबरे फटाफट में आज के लिए इतना ही देखते रहे दिवेह माचल टीवी